आज पैरों का भ्यास और पैरों मेंदी जंजनाहार नस कहीं दब रहा हो या पैर कंगूलिों में, तलों में जलन, घुटने में दर्ध, एड़ी में दर्ध, पिंडलियों में दर्ध, या जंखाओं में दर्ध हो रहा हो तो उसके लिए हम आज आपके लिए बहुत सुन्दा सा भ्यास लेकर आये हैं आपको इस्ठंड के मौसम में इसको जिस तरीके से बहन जी ने बैठा है इस आसन का नाम है दंड आसन यानि दोनों हाथ को कमर के पास रखते हैं अंगुलियां आगे की तरफ होने चाहिएं सरीर 90 डिगरी पर हो और पैर को दोनों सटा करके इस प्रकार से हम पहला श्टेप से सुरू करेंगे पैर को सिधा रखे पूरा 90 डिगरी पर और सांस को छोड़ते हुए पैर को अंगुलियों को केवल मोड़ना है पैर आगे नहीं ले जाना है ऐसे ऐसे आगे नहीं ले जाना है पैर को अंगुली को केवल दबाएंगे और तलवा आपका सिधा रहेगा इस प्रकार से जोर जोर से संकुचित करेंगे, पूरा जोर जोर से, जितनी आपके अंदर ताकत है, उतनी सक्ती के साथ पैर के उगुलियों को हम दबा रहे हैं, अब ये करने के बार, आपको जोर से पैर को आगे की तरफ दबाना है, और फिर अपनी तरफ खिचना है इसको, और आगे दबाईए ऐसे, और आगे ले जाएए, और दबाईए, ये पैर के सीध में हो जाता है आपका उपरी हिस्सा, ये पैर वाला, और दबाएंगे, जोर से दबाएंगे, आप जोर ये दबाईएगा, तो पूरा आप पैर के उपर के नसे नस खिचा रहा है, फिर आपको आठ से दस बार करना है, बहुत अच्छा, इस प्रकार से जब सासों के साथ करेंगे, सासों में जो गर्मी होती है, वो हमारे नस नाडियों को एक्टिव करेगा, और रक्त का प्रवाह कहीं पर यदि बाधित हो रहा है, वो ठीक हो जाएगा, अब इसके बाद अगल गोल क्लोकवाईज घुमाएगे, बड़ा-बड़ा सुन बनाएगे, और सटाइए नीचे की तरफ, धीरे-धीरे धोड़ा, पूरा छोटी अउली को जमीन में टच कराते हुए, और इससे आपको घुमाना है, क्लोकवाईज पांच पार, फिर एंटी-क्लोकवाईज, सास भरपूर मातरा में लेना है आपको, जब सास को भरपूर मातरा में लेंगे, और जब आगे की तरफ ले जाते हैं, तो अंगुलिया आगे की तरफ जमीन को रगड़ते हुए जाएवे, तब देखी इसका लाव, देखने में हलका है, लेकिन बड़ी लावकारी है, तो यह पांच बार करें, खूब मरोडिये, जांग को मरोड़ेंगे, और दोनों अंगुठे आपके जमीन के तरफ टच कर रहे हैं, बहुत अच्छा, चार से पांच बार हमने कर लिया, अब आपका काम हो गया, आप दोनों पैरों को सकाएए, और एक साथ दोनों पैरों को कर दिए, और सिधा कर देजे, जमीन में रगड़ते हुए ले जाना है इसको, रगड़ते हुए ले जाएंगे, आपका एड़ी जो है, वो जमीन में घर्सन करेगा, यह देखे, एड़ी जो है, वो मास्टर पॉइंट है, और एक मिनट रुखेंगे, आगे ले जाएंगे, तो एड़ी को रगड़ते हुए ले जाना है, आप पीछे मोड़ेंगे, तो तलवे को रगड़ते हुए लाना है, ठीक है, इस परकार से, एड़ी रगड़ते हुए आगे, और तलवे को रगड़ते हुए पीछे की तरफ लाएंगे, यह तलवे में बहुत सारे ऐसे पंद्रा बार करना है आपको, अब ये कामाप का बन गया, अब देखिए करना क्या है आपको, कि एक पैर को पसार के रखेंगे, एक पैर को यहां पकड़ेंगे, और इसे साइक्लिंग करना है पकड़ के इस प्रकार से, हाँ, ऐसे उठा उठा के गोल गोल गुमाई, लंबा देखिए मोडते हैं तो यह आपका यहां सटना चाहिए, अब दूसरे पैर से करके दिखाईए, हराम से, और उपर ले जाना है, जब उपर ले जाना है तो बड़ा सा सरकल बनाईए, और नीचे लाए तो एड़ी आपके जंगाओं में टच कए, यह आपको चार से पांच पर करना है, यह जो अंगुली है, यहां जो भुटने के नीचे जो नस है, उसको दबाना है चारों अंगुलीओं से, अब यह होने के बाद, अब क्या करना है आपको, कि दोनों पैरों को एक साथ उपर की तरफ उठाईए, और एक साथ नीचे की तरफ उठाईए, एक, दो तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, डैस रोख देंगे अब दोनों पैरों को आपको करना है कि मोड देना है दोनों पैरों को मोड दीजे थोड़ा सा फैला देंगे उसको फैलाने के बाद क्रोस जैसे हम मरकटासन में करते हैं लेट करके क्रोस गिरने दीए, हाँ, यह अभ्यास करना है और थोड़ा फैलाना है पैर को फैलाईए, बहुत अच्छा यानि एक भुटना दूसरे के एड़ी में आपका टच करे और गर्दन दूसरी तरफ ले जाए पैर बाएं तो गर्दन दाएं कभी भी आपको जोर जबरदस्ती नहीं करना है ये मैं बार-बार आपको कहता रहता हूँ इसको आपको दस बार करना है गर्दन इधर बहंजी जाएगा आपको पैर इधर तो गर्दन इधर, हाँ, क्रोस दस बार करेंगे दोनों आपके घुटने जमीन में टच करेंगे और एडिया भी जमीन में टच करेंगी ये अभ्यास आपको आठ से दस बार करना है ऐसा अभ्यास करने से कभी भी आपके पैर में जलन, घुटने में दर और नस नाडियां हमेशा एक्टिव रहेंगे जंजनाड तो कभी होगा ही नहीं आपका ये जब अभ्यास हो जाए तो अब दोनों पैरों को सका लीजिए एक साथ वही पर मोड करके और मोड करके और यहां पकड़ेंगे और एड़ी को खीज करके अपने जंगाओं में टच कराईगे बैठे बैठे और कसके उसको मांद लीजिए जैसे हम कोई गाठ बानते हैं और कसके दवाएंगे और थोड़ा सा रोके रहेंगे सभ्यास को पांच सेकेंड तक रोकेंगे दस सेकेंड रोकेंगे और ले जाए अड़ी को अंदर और ले जाए दवाई कसके इसको, इस क्रिया को करना है आपको, आप इसको हाथ से दोनों घुटना पकड़िए, यहाँ पकड़ेंगे घुटने को, और उसको फैलाना है, फैला करके ले जाए जमीन की तरफ, आठ से दस बर करना है, ठीक है बहुत अच्छा, यह देखे आपक जब तक घुटना जमीन में नहीं सटेगा, ले जाए बार बार दवाई कसके, दस बार, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, दवाई कसके, इस क्रिया को करने से, हमारा पेलविक रीजन मजबूत होता है, हमारे जंगाओं की मास्वेश्या मजबूत होती है, पिंडलिया क्या करना है, कि पैर पसार देजिए, आज मैं पूरा पैर वाला भ्यास बता रहा हूँ, पैर पसार देजिए, और एक पैर को मोड के हां रख देजिए, जो नियमेत रुप से करते हैं, और एक हाथ आपके, वंगली के पास, एक हाथ भुटने के पास, अब उसको बार बार नीचे की तरफ दबाईए नहीं अभी दबाना है इसको पहले हाँ उसको जमीन मिले जाए शरीर को जुकाना नहीं है याद रखिएगा आप हाथ आपका सीधा हो रहे से प्रेसर दे रहे हैं दबाईए धीरे-धीरे शुरू में हो सकता है थोड़ी दिकत आवे लेकिन आपको दस बार कम से कम हलका सा प्रेसर दीजी एक दो तीन ये खड़ा रखना है ये एड़ी ये वाला पेर का दाहिने का हाँ और दस बार इसको बार बार आप नीचे की तरफ दबा लीजी बहुत अच्छा ये दो तीन ची वह दूअने के लाओ आपलने का दिड़ा हो रहा है दूसरे पipर इसे करदी सकर अभ्यास को इंत अप ये करने के बाद अब दोनों पैरों को आप सिधा कर लें करने के बाद कम से कम पचीस बार दोनों पैरों को एक साथ उठा पटक करें तपकी देना है उससे थपकाना है अब इसे क्या होता है ग कि त पास घरसन हो रहा हैं, आपकी पिनलिया दब रहे हैं, आपके घुटने उपर नीचे हो रहे हैं, और जीवन भी कभी भी घुटने की कटूरी नहीं घिसेंगे, आपके लिगामेंट्स नहीं खराब होंगे, और जंगाओं को बार वार पतकने से वहां की मांस्पेशिया चीश बार कर ली थी, बीना सहारे को, बस काब की हाँ थे, इंटरलोख करके, अपने पैरों को पकड़के, और बार बार केडियों को जंगाओं के तरफीचिया, और शरीर इसमें तना हुआ होना चाहिए, और पकड़ लें, दोनों हाथ को इंटरलोख करके जीए, एक साथ, पहर उठाईयों, बटरफ्लाई को पचीस बार करें, फटा फट, दोनों आपके घुटने केहुनियों में तच करने चाहिए, जब उपर उठाईयों, फटाईयों, पहर हुमत लगा ही, और उपर उठाईयों, इसका नाम है यह बटरफ्लाई, यानि कित बार बाठाईयों, तितली बयान तितली जैसे पंक फैलाती है और उड़ती है ठीक उसी प्रकास से हम भी अपने दोनों होटनों को बार-बार बिना प्रेसर के बिना दबाव के उपर नीचे उपर नीचे करते हैं यह अभ्यास को कम से कम एक से दो मिनट करना चाहिए इन अभ्यासों को करके आप पैरों के अंदर कहीं पर भी कोई दर्द हो रहा है कोई नस दब रहा है या किसी किसी कमा स्पेसिया आपस में फस जाती एंट जाता है उस एंटन को भी दूर करने वाला भ्यास है तो आज हम बैट के करने वाले पैरों के अभ्यासों को आपके समक्ष रखा है यह बैट करके आप कहीं पर भी असानी से आप इसे कर सकते हैं